Modi सरकार के आठ साल बेमिसाल को लेकर भारतीय जनता पार्टी एक विशेष अभियान चला रही है, जिसके चलते एक छोर से दूसरे छोर तक हर व्यक्ति को मोदी सरकार की उपलब्धि और योजनाओं का लाभ मिल सके। मेरे साथ में केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री Ajay Bhatt जी हैं, उनसे बातचीत करेंगे। सर, एक एग्जीबिशन यहाँ पर लगाई गई है, आठ साल आपकी सरकार को हो चुके हैं, किस तरीके से आप देखते हैं तमाम उपलब्धियां हैं जो मोदी सरकार के कामकाज की हैं?
देखिए, देश का कायाकल्प हो चुका है सात आठ सालों में, और आप देख रहे हैं हमने जो भी प्रदर्शनी लगाई है, एक भी प्रदर्शनी में जो फोटोग्राफ लगे हैं अतिशयोक्ति कहीं से कहीं तक नहीं है, वास्तविकता है। हर, चाहे गंगा की पूजा आप देख रहे हैं, गंगा पुत्र गंगा माँ की सेवा कर रहे हैं, और आप देख रहे हैं कि ऐतिहासिक धरोहर जो भारत में वापस लाई गई है, चोरी हुई तेरह मूर्तियां वापस आई हमारी, तो इस तरह से दो सौ अट्ठाईस हमारी जो धरोहर बाहर थी उनको हम यहाँ लाए हैं 2014 के बाद। और आपने देखा है कि तिलहन खरीद में जितनी भी है हमारी बहुत बड़ी संख्या में बढ़ोतरी हुई है। हमने ये संकल्प लिया है कि बाहर से कुछ चीज़ों को हम बिल्कुल नहीं मंगाएंगे। तो आपने देखा है हमने इतनी बड़ी संख्या में बाहर से जो साजो सामान आर्मी का आता था उसको पूरी तरह से रोक दिया है। अब हम स्वयं आत्मनिर्भर होंगे, अपने पैरों पर खड़े होंगे, हमारी देश की कंपनीज बनाएंगी इसको। डीआरडीओ तो बनाएगा ही बनेगा, लेकिन उसके साथ साथ डीआरडीओ के साथ साथ हमारे यहाँ पर जो प्राइवेट कंपनीज हैं उनको भी हमने कहा है कि आप भी बनाओ, अगर आपका सामान ठीक है आपसे भी खरीदेंगे। ये नहीं कि अगर डीआरडीओ का सामान गलत अगर कहीं बनता है उनसे कहा कंपटीशन में हम आपसे नहीं लेंगे। विशुद्ध अपने पैरों पर जो आत्मनिर्भर भारत का संकल्प मोदी जी ने लिया वो परिलक्षित हो रहा है, आप देख रहे हैं। प्रधानमंत्री संग्रहालय में पहले अकेले माननीय प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी के बारे में था, लेकिन उनके बाद जितने प्रधानमंत्री जी आए, किसने क्या किया, किसके जमाने में कौन सा युद्ध हुआ, कैसे हम आगे बने, उसके बारे में सारी चीजें आप देख रहे हैं। हमने संग्रहालय के रूप में आज खोल दिया है, जबकि आज तक अन्य प्रधानमंत्री नेपथ्य में थे। कारगिल युद्ध हुआ, पाकिस्तान युद्ध हुआ, चाइना युद्ध हुआ, 71 का युद्ध आपने देखा है पाकिस्तान का हुआ, कौन प्रधानमंत्री थे, किसने क्या किया, आज उनके बारे में और उनकी उपलब्धियों के बारे में पहली बार ऐसा प्रयास माननीय प्रधानमंत्री जी ने किया। फसल बीमा योजना प्रधानमंत्री जी ने जो चलाई है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, आप देखिए कि आज आत्मनिर्भर, आज निडर, कोई डर नहीं, चाहे ओला गिर रहा हो या फिर कोई आपदा से कहीं फसल नष्ट हो रही हो, उसका पूरा प्रबंध प्रधानमंत्री जी ने किया हुआ है।
सर, आ, ये ये भी बताइए कि चाहे सेना के लिए हो, किसानों के लिए हो, छात्र छात्राओं के लिए हो, तमाम यहाँ पर जितनी भी योजनाएं हैं केंद्र सरकार की, उनकी उपलब्धियों को यहाँ गिनाया गया है।
हाँ।
और इस बार पंद्रह दिन का विशेष अभियान भी आप लोग चला रहे हैं, किस तरीके का वो अभियान होगा, तमाम उपलब्धियों को गिनाने का काम कैसे होगा?
सारी चीजें हो रही हैं, एक एक चीजें हम लोगों को बता रहे हैं, लोगों को जानकारी भी है, क्योंकि माननीय प्रधानमंत्री जी, आपको पता है कि जो चीज वो कर रहे हैं वो पब्लिक डोमेन में है। लोग दूर दराज के लोग तक, कोरोना के काल में ही देखिए कि एक वृद्ध माता ने कहा मेरे तीन पुत्र तो मुझे नहीं देख पाए, मेरा पुत्र मोदी मुझे देख पाए। कितनी बड़ी बात है। हर चीज में कहीं पर भी कोई चीज हो, आप आप देख लीजिए कनेक्टिविटी में हम बहुत आगे बढ़ गए हैं। और कभी आपने ये सोचा था जो हमारी मजाक बनाते थे योग करने पर, आज कोरोना ने उनको जीवन दिया। 21 जून को फिर हम इस साल भी योग मनाएंगे। आपने देखा कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाने के लिए भारत को एक विशिष्ट पहचान दिलाई है। अब अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को जब तक दुनिया रहेगी तब तक होगा। ये छोटी बात नहीं है। आप स्वयं आप योग कर रहे हैं, आप देख भी लीजिए कितनी जबरदस्त ये भारत की उपलब्धि है कि लगातार और लगातार हम आगे बढ़ेंगे। पवित्र गुफाओं का सम्मान हमने किया है, उन गुफाओं को कैसे रखरखाव करना है, उनको कैसे आगे बढ़ाना है। गुरु तेग बहादुर जी का चार सौवां प्रकाश पर्व हमने मनाया है, आप जानते हैं। करतारपुर साहिब कॉरिडोर का उद्घाटन प्रधानमंत्री जी ने किया है।
सर, एक महत्वपूर्ण सवाल ये है कि पिछले दो सालों से कोविड काल बड़ी चरम सीमा पर था, उसका भी जिक्र यहाँ पर किया जा रहा है। हम आप तस्वीरें अपने दर्शकों को दिखाते हैं कि वो किस तरीके से आप देखते हैं मोदी सरकार ने जिस तरह से कोविड पर एक निर-, नियंत्रण किया है, उसको कैसे आप इस उपलब्धि को देखते
जो लोग मजाक बनाते थे, जिन्होंने कहा वैक्सीन जो है इससे जान तक जा सकती है, लोगों में भ्रम पैदा किया और रात को चोरी छुपे वही अपने परिवार को पूरा वैक्सीन लगा के लाते थे। आज आप देखिए कि विश्व में आपका डब्ल्यू एच ओ ने कहा है आपको कि कोविड का जो भी है वो हम सारी की सारी चीजें जो है हमको भी भेजो। हमने दवाइयाँ भेजी, कोविड के इंजेक्शन भेजे और हर व्यक्ति को आज हमने कोविड का वैक्सीन दिलवाया है। आज हम लगभग लगभग 200 करोड़ के आंकड़े को पार कर रहे हैं और अपने जवान और अपने बच्चों को तक कोविड की वैक्सीन हमने लगानी चालू कर दी है। उसके लिए उम्र बनाई हुई है, इस उम्र से इस उम्र तक, इस उम्र से इस उम्र तक, और छोटे बच्चों पर भी हमारा परीक्षण सब चल रहा है। ऐसा इतिहास तो रचा ही नहीं किसी ने आज तक। फ्री में वैक्सीन, फ्री में राशन, फ्री में दवाई, फ्री में चूल्हा जलाना, ये कितनी बड़ी बात है। चूल्हे जलते रहे जबकि पेंडेमिक से कम और भूखों से लोग ज्यादा मरते थे पहले से। श्रमिक कानून में हमने सुधार करी है, आप सब जानते हैं, और भी कई चीजें हमने करी हैं।
हैं? भट्ट जी, ये तो मोदी सरकार की उपलब्धियों की बात हुई, अब थोड़ा धामी सरकार की उपलब्धि और या कामकाज की बात भी कर लीजिए।
धामी सरकार की उपलब्धि भी कम नहीं है। 600 अभी तक उन्होंने अपने जियो निकाले हैं शासनादेश, और 600 जो शासनादेश हैं निकाले ही नहीं, उन पर काम भी किया है, चाहे छात्रों के बारे में किया, चाहे हमारे कहीं अन्य किसानों के बारे में किया, या बेरोजगारों के बारे में किया, या हमारे जो टीचर्स हैं उनके बारे में किया, सारी चीज़ें करी। सबसे बड़ी बात है कि कॉमन सिविल कोड, हमारी पहली सरकार है जिसने ये बात कही कि हम कॉमन सिविल कोड बनाने जा रहे हैं। उसकी कमेटी भी एक पूर्व न्यायाधीश सुप्रीम कोर्ट के जो जस्टिस हैं उनकी अध्यक्षता में चार सदस्यों के साथ बना भी दी कमेटी, और जो स्टडी कर रही है उसकी रिपोर्ट आने के बाद इस पर हमारी कार्रवाई प्रारंभ हो जाएगी।
भट्ट जी, कांग्रेस का मानना है कि महंगाई और बेरोजगारी Uttarakhand के लिए सबसे बड़ा मुद्दा है। क्या मानते हैं कि जो धामी सरकार इस बार प्रचंड बहुमत की सरकार बनी है वो कम कराएगी?
देखिए देखिए देखिए, कांग्रेस के लोग कुछ ना कुछ कहते रहते हैं। उन्होंने पहले भी बेरोजगारी और महंगाई इन मुद्दों पर चुनाव में बड़ी लड़ाई लड़ी हमारे साथ। आपने देखा चार राज्यों में हम आ गए, वो तो खाता भी नहीं खोल पाए कहीं। चार राज्यों में हम आगे, उन्होंने जो कहा था वो पीछे हो गए हैं। अब आप देखिए केदारनाथ का ये पहले का चित्र है, ये आप देख रहे हैं 2013 में जब आपदा आई थी, इस तरह से लोग आप जगह जगह गिरे हैं, गिरे पड़े हैं, बिल्कुल तहस नहस हो गया था केदारनाथ। और केदार बाबा की कृपा से मोदी जी ने जो आज निर्माण किया, आप देख लीजिए, नीचे आप देख रखे हैं, ये देखिए अविनाशी नगरी का अद्भुत सौंदर्य। अब ऐसी नगरी बन गई वहां, कोई देखे तो सही। मुझे लगता है विपक्ष के पास या तो दृष्टिकोण नहीं है या उनका जो चश्मा है वो खराब हो गया है। मेरा उनसे अनुरोध रहेगा कि वो अपने चश्मे के लेंस को ठीक करें और अपनी नज़र को ठीक कर लें, कहीं ना कहीं चेकअप कराना पड़ेगा उनको।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सर। हमारे साथ में केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री Ajay Bhatt जी थे, जो बता रहे थे कि पिछले 8 साल में मोदी सरकार की जो बड़ी उपलब्धियां रही हैं, योजनाएं रही हैं, उनका धरातल पर जाकर लोगों के लिए लाभ मिल सके और साथ ही साथ धामी सरकार भी मोदी सरकार के नक्शे कदम पर बेहतर से बेहतर कार्य Uttarakhand में कर रही है। अपने सहयोगी कैमरा पर्सन निशान चौहान के साथ विनोद कुमार, ABP Ganga, हल्द्वानी।
ABP News आपको रखे आगे।